आज मैंने satin ribbon से ये ब्यूटीफुल फ्लावर्स बनाए हैं। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Hey friends, this is Prajakta and welcome to my channel arty crafty. आज की DIY के लिए मैं बड़ी वाली satin ribbon ले रही हूँ। ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। इसकी विड्थ 4 सेंटीमीटर है और हमें इसके 8 सेंटीमीटर के पीसेस चाहिए। तो देखिए, ये हमारा 4x8 का पीस रेडी है। मैंने यहाँ 11 पीसेस लिए हैं। आज का DIY बनाने के लिए हमें बहुत ही कम चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। मैंने यहाँ ट्रांसपेरेंट सेलो टेप लिया है। ये आपको किसी भी स्टेशनरी शॉप या फिर हार्डवेयर की शॉप पर मिल जाएगा। Satin ribbon के पीसेस को हमें सेलो टेप पर स्टिक करना है। 4 सेंटीमीटर का जो छोटा साइड है उसे सेलो टेप के हाफ तक स्टिक करें। रिबन के पीस को एग्जैक्ट हाफ में मोड़ लेंगे। देखिए, एग्जैक्ट हाफ में रिबन को मोड़ दिया और अब टेप का जो हाफ पार्ट बचा है उसे रिबन के दूसरे साइड पर स्टिक करेंगे। हमारा रिबन अच्छे से स्टिक हो गया है और ये अच्छे से सील भी हो गया है। इसी तरह से रिबन के बाकी सारे पीसेस को भी सील कर देंगे। ये Flower Sticks बनाने में बहुत ही आसान है और बनने के बाद ये बहुत ही सुंदर दिखते हैं। आप इन्हें किसी भी फ्लावर पॉट में रखकर अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। अगर आप मार्केट से ऐसे Flower Sticks खरीदेंगे तो आपको बहुत महंगे आएंगे, लेकिन इस DIY से आप घर पर ही मार्केट जैसी Flower Sticks बहुत ही कम रेट में बना सकते हैं। अब हमारे सारे पीसेस सील होके रेडी हैं। आप देख सकते हैं ये अच्छे से सील हुए हैं। टेप के अपोजिट साइड का जो पार्ट है वहां पर हम सीजर से कट लगाएंगे। अराउंड 5 to 6 cut लगाएंगे। आप थोड़ा कम ज्यादा कर सकते हैं।
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
देखिए, सारे इक्वल डिस्टेंस पर कट लगे हैं और 6 स्मॉल पार्ट में ये रिबन डिवाइड हो गया है। कट लगाते वक्त ध्यान रहे कि हमें ज्यादा ऊपर तक कट नहीं लगाने हैं। टेप के पार्ट तक आप कट कर सकते हैं। सारे 11 पीसेस में हम इसी तरह से कट लगाएंगे।
We'll go through the wastelands, through the highways, and
अब सेलो टेप को किसी सरफेस पर थोड़ा स्टिक करेंगे और स्टिकी पार्ट ऊपर की तरफ रखेंगे। रिबन के सारे पीसेस को फिर से एक बार टेप के हाफ तक स्टिक करेंगे।
Hold me close till I get up. Time is
सारे पीसेस को एक लाइन में स्टिक करें।
I don't wanna waste what's left.
मैंने यहाँ पर एक पतला वायर लिया है। यह हार्डवेयर की शॉप पर आसानी से मिल जाता है। इसके टॉप को थोड़ा सा मोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से ओवल हो जाए।
Waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
अब टेप का जो पार्ट हमने सरफेस पर स्टिक किया था उस कॉर्नर से वायर को टेप पर लपेटेंगे। टेप को लपेटते हुए हमें थोड़ा थोड़ा नीचे आना है ताकि हम फ्लावर की स्टिक बना सकें। देखिए ये कितने अच्छे से स्टिक हो रही है और फ्लावर स्टिक भी धीरे धीरे बढ़ रही है। हमने यहाँ पर रिबन के 11 पीसेस लिए हैं। अगर आप कम पीसेस लेंगे तो फ्लावर स्टिक छोटी बनेगी और अगर ज़्यादा लेंगे तो फ्लावर स्टिक और भी बड़ी बनेगी। रिबन की लेंथ भी आप 8 सेंटीमीटर से कम या ज़्यादा ले सकते हैं।
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
हमारी फ्लावर स्टिक अभी रेडी है। इसे टेप से सिक्योर करेंगे।
On and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
मैंने यहाँ पर अलग अलग कलर की और अलग अलग साइज की स्टिक्स बनाई हैं। नीचे का पार्ट कवर करने के लिए मार्केट में जो ग्रीन टेप मिलता है उसका यूज आप कर सकते हैं, लेकिन ये जो वायर है वो एनीवेज Flower Vase में या बॉटल में अंदर जाने वाला है तो दिखेगा नहीं, इसलिए मैंने इसे कवर नहीं किया है। मुझे ये फ्लावर स्टिक्स बहुत पसंद आई। ये बहुत ही कलरफुल और ब्यूटीफुल लगती है। इसे आप किसी Flower Vase में या डेकोरेटिव बॉटल में रखकर अपने घर को सजा सकते हैं। बनाने में बहुत ही सिंपल और बहुत कम खर्च में बनने वाली ये ब्यूटीफुल फ्लावर स्टिक्स आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.